सादगी भरा जीवन जीने वाले, सादगी से अपना जीवन बिताने वाले। नमस्कार, आप देख रहे हैं घमासान डॉट कॉम की खास खबर में हम आपको बताते हैं कि गोवा के मुख्यमंत्री Manohar Parrikar जी आज हमारे बीच मौजूद नहीं रहे। आइए उनकी कुछ उपलब्धियां, कुछ पुरस्कार और कुछ उनकी खास बातें आपको बताते हैं। देखिए इस खास रिपोर्ट में। कुछ ऐसे थे Manohar Parrikar जी। सादगी की अगर बात करें तो बेटी की शादी में जहां तमाम मेहमान शानदार सूट बूट से लेस थे, पारिकर हाफ शर्ट और क्रिज वाली साधारण पैंट और सैंडल पहने सबकी आवभगत में जुटे थे। आप उन्हें गोवा की सड़कों पर स्कूटी चलाते हुए लोगों ने उन्हें देखा है और बिना सिक्योरिटी के साधारण से रेस्टोरेंट में चाय पीते भी देखा जा सकता था। तिरसठ वर्ष तक Manohar Parrikar 16 से 18 घंटे काम करते थे। गोवा के मुख्यमंत्री रहते समय मुख्यमंत्री कार्यालय के कर्मचारियों को सांस लेने की भी फुर्सत नहीं मिलती थी। एक बार पारिकर अपने सचिव के साथ रात 12 बजे बैठे थे, तभी सचिव ने कहा कि सर अगर मैं कल लेट आऊं तो चलेगा? पारिकर ने कहा हाँ ठीक है, लेकिन साढ़े छः बजे तक आ ही जाना। सचिव को लगा कि सचिव ही सबसे पहले पहुंचेगा, लेकिन जब सचिव साढ़े छः बजे ऑफिस पहुंचा तो वहां के चौकीदार ने बताया कि पारिकर सर छः बजे ही दफ्तर आ गए हैं और अपना काम निपटा रहे हैं। फिल्म फेस्टिवल 2004 के उद्घाटन समारोह के लिए मेहमान ये देखकर हैरान रह गए कि पसीने से लथपथ पारिकर पुलिस वालों के साथ आयोजन स्थल के बाहर ट्रैफिक कंट्रोल में जुटे थे। 2012 में खुले मैदान में तीसरी बार शपथ लेने के बाद पारिकर ने हर आदमी से हाथ मिलाया जो उन्हें बधाई देने के लिए स्टेज पर आए थे। बेहद अनुशासित और सख्त प्रशासक कहे जाने वाले पारिकर को मार्च 2012 में पर्यटन मंत्री मातनही सल्दन्हा के निधन पर फूट कूट कर रोते हुए देखा गया। 2005 में जब कुछ विधायकों की खरीद फरोख्त से पारिकर को सरकार डिगा दी गई, तब मातनही उनके साथ चट्टान की तरह खड़े रहे। जब मातनही बीमार पड़े तो पारिकर लगातार उनके बेड से सिरहाने बैठे रहे। जब डॉक्टरों ने उन्हें घर जाकर आराम करने के लिए कहा तो जवाब था, मैं उस व्यक्ति को कैसे छोड़कर चला जाऊं जो इतने सालों तक साई की तरह मेरे साथ बना रहा है। नियमों के पक्के पर मानवीय भी साप्ताहिक जनता दरबार की एक महिला बेटे को लेकर पहुंची और उसके लिए सरकारी लैपटॉप मांगा। मौजूद अधिकारियों ने बताया कि लड़का उस सरकारी योजना में नहीं आ पाएगा। बहरहाल पारिकर को याद आ गया कि वे जनसंपर्क अभियान के दौरान इस महिला से मिले थे और उसे योजना के बारे में बताया था। उन्होंने तत्काल उस लड़के के नया लैपटॉप दिलाने की व्यवस्था की। इसका भुगतान उन्होंने अपनी जेब से भरा। पारिकर हमेशा इकोनॉमिक क्लास में विमान यात्रा करते थे। उन्हें आम लोगों की तरह अपना सामान लिए यात्रियों की लाइन में खड़े और बोर्डिंग बस में सवार हुए देखा जा सकता था। टेलीफोन पर पर्सनल बातचीत का भुगतान जेब से करते थे। टैक्सी लेने या पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तेमाल करने में भी कभी नहीं झिझकते। पत्नी के निधन के बाद दोनों बेटों के लिए मां की जिम्मेदारी भी उन्होंने बखूबी निभाई थी। अलग-अलग तरीकों से Manohar Parrikar को रिश्वत देने की कोशिश भी हुई, लेकिन उनका कठोर व्यक्तित्व और स्पष्ट वक्ता व्यवहार के कारण उद्योगपति इसमें सफल नहीं हो पाते थे और पारिकर के साथ जनता थी, इसलिए उन्हें कभी झुकने की जरूरत ही महसूस नहीं हुई।
पढ़ने में भले ही यह सब फिल्मी टाइप का लगता है, परंतु जो लोग पारिकर को नज़दीकी से जानते हैं उन्हें पता है कि पारिकर के ऐसे कई व्यवहार मशहूर हैं। चूँकि भारत की मीडिया गुड़गांव और नोएडा की अधिकतम सीमा तक ही सीमित रहती है, इसलिए पारिकर के बारे में यह बातें अधिक लोग जानते नहीं हैं। ऐसे अनमोल रतन की परख करके नरेंद्र मोदी नामक पारखी ने उन्हें एकदम सटीक भूमिका सौंपी है, वह है रक्षा मंत्रालय। पिछले 40 वर्षों में दलाली और भ्रष्टाचार अथवा एटनी के कार्यकाल में अकार्यकुशलता एवं देरी से लिए जाने वाले निर्णयों के लिए सर्वाधिक बदनाम हो चुके इस मंत्रालय के manohar parrikar जैसा व्यक्ति ही चाहिए था। यह देश का सौभाग्य था कि पारिकर जैसे क्षमतावान व्यक्ति के सुरक्षित हाथों में रक्षा मंत्रालय की कमान थी। जिस समय पारिकर को शपथ विधि के लिए दिल्ली आमंत्रित किया गया था, उस समय एक सत्कार अधिकारी नियुक्त किया गया। जब अधिकारी ने पारिकर से जनसंपर्क किया तो उन्होंने कहा, आपको एयरपोर्ट पर आने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं खुद आ जाऊंगा। जब होटल के सामने ऑटो रिक्शा से सादे पैंट शर्ट में रक्षा मंत्री को उतरते देखा तो दिल्ली की लग्जरी लाइफ में रहने का आदी वह अधिकारी भौचक्का रह गया। दोस्तों, मुझे गर्व है कि ऐसे महान व्यक्तियों पर और मोदी जी की परख पर। तो क्यों ना हम सब मिलकर अपने मित्रों, देश के शुभचिंतकों और देश के सच्चे देशभक्तों को ये सीना छप्पन इंच कर देने वाली इस प्रेरणादायक जानकारी से अवगत कराएं। सादगी भरे जीवन को शत शत नमन, भगवान उनकी आत्मा को शांति दे।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.